Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक बार फिर से कि परमेश्वर ने मौका दिया है, अवसर दिया है कि उसके जीवित वचन के ऊपर हम मनन करें। और आज एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है मेरे पास, बहुत अच्छा टॉपिक है। मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ उन बातों को शेयर करूँ। और जैसे कि आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा, पहले प्यार के विषय में, तो आज इस विषय पर हम बातचीत करेंगे। और ये टॉपिक मैंने लिया है प्रकाशित वाक्य के दूसरे अध्याय से। इस इस संदेश में कुछ खास बातें हैं जो मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ। मैं गुजारिश करता हूँ कि आप पूरा वीडियो देखें और उन बातों को समझें जो परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमें समझाना चाहता है। प्रकाशित वाक्य बहुत ही गंभीर पुस्तक है और बहुत ही रहस्यमय पुस्तक है। इसे समझना समझाना कठिन काम है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। हम इस पर मनन कर सकते हैं। तो इफिसियों की कलीसिया के विषय में इसमें लिखा है दो अध्याय में, इफिसुस इफिसुस की कलीसिया के विषय में। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला है, आप उसे क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैंने इफिसुस की कलीसिया के विषय में एक एपिसोड बनाया है, एक वीडियो बनाया है। आप उसमें जान सकते हैं कि किस प्रकार से पौलुस ने वहाँ पर मेहनत की और प्रिस्किल्ला और अक्विल्ला जो दो लोग थे उन्होंने पौलुस के साथ मेहनत की। अपुल्लोस भी वहाँ पर था, तीमुथियुस भी वहाँ पर रुका। लेकिन हुआ क्या कि निकुलइयों ने आकर वहाँ पर सब कुछ गड़बड़ कर दिया। निकुलइयों की जो शिक्षा थी वो क्या थी? उन्होंने क्या कर दिया, मसीहों को मूर्तियों पर चढ़ाई गई वस्तुएं को खाने के लिए उनको बाध्य किया, उनसे व्यभिचार करवाया, व्यभिचार के लिए उन्हें उकसाया। ये निकुलइयों की शिक्षा थी। तो इसीलिए इफिसुस की पत्री में लिखा है, इफिसुस की पत्री को लिखते समय यूहन्ना को प्रभु यीशु मसीह ने कुछ बातें कही। लेकिन ये इफिसुस की कलीसिया के लिए तो हैं बातें, लेकिन ये मेरे और आपके लिए भी हैं। तो जो डिस्क्रिप्शन में मैंने जो लिंक डाला है वो तो इफिसुस की कलीसिया के लिए है, लेकिन जो अभी मैं आपके सामने वचन लेकर आया हूँ वो मेरे और आपके लिए है। ठीक है, तो दोनों बातों को हम देखेंगे। अगर शाब्दिक रूप में देखना है तो इफिसुस की इफिसुस की कलीसिया को हम देखेंगे, जो डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, आप उसे देख सकते हैं। छोटा सा छोटा सा वीडियो है, आप उसे ज़रूर देखिएगा। उसमें जानकारी आपको मिलेगी इफिसुस की कलीसिया के विषय में कि वहाँ पर किस प्रकार से संत पौलुस ने मेहनत की अपनी तीसरी मिशनरी यात्रा के दौरान, और उसके बाद निकुलइयों ने कैसे काम बिगाड़ा उनका, वो भी सारी बातें उसमें मैंने बताई हैं। आज हम जानेंगे इसका आत्मिक रूप।
मैं उस वचन को पढ़ने से पहले आपको बता दूं, मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपसे मुखातिब हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, क्योंकि प्रतिदिन सुबह आठ बजे मैं प्रीमियर में एक वीडियो डालता हूं जिसे आप लोग देखते हैं, सराहते हैं, मेरी हौसला अफजाई कर रहे हैं। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। मैं फिर भी आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताएं कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वचन की जो सच्चाई है वो आपके सामने लाई जाए। और ये सच्चाई के साथ ही थोड़ी सी खराई भी होती है जो हमारे को हमें आ, सोचने पर मजबूर कर देती है कि क्या हम ऐसे हैं, क्या हम ऐसे कर सकते हैं, क्या हम ऐसा कर रहे हैं। ये सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आइए आज के वचन को हम शुरू करेंगे। मैं पढ़ूंगा इफिस प्रकाशित वाक्य की पुस्तक उसका दो अध्याय और पहले पद से मैं पढ़ूंगा, लेकिन हम आज मनन करेंगे चौथे पद पर। मैं शुरू से पढ़ देता हूँ। इफिसुस की कलीसिया के दूत को यह लिख कि सात जो सातों तारे अपने दाहिने हाथ में लिए हुए है और सोने की सातों दीवटों के बीच में फिरता है, वह यह कहता है कि मैं तेरे काम और परिश्रम और तेरा धीरज जानता हूँ, और यह भी कि तू बुरे लोगों को तो देख नहीं सकता, और जो अपने आप को प्रेरित कहते हैं और हैं नहीं, उन्हें तूने परख कर झूठा पाया है। और तू धीरज धरता है और मेरे नाम के लिए दुख उठाते उठाते थका नहीं। चार आयत को देखेंगे अब हम, इसी के ऊपर आज हम मनन करेंगे। चार आयत में लिखा है, पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। बहुत गंभीर बात है ये, और इस पर मनन करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ लिखा है कि तूने अपना पहला प्रेम, पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। पहला प्रेम, पहला प्रेम जो होता है वो बहुत पावरफुल होता है, उसे भुलाया नहीं जा सकता। प्रभु यीशु मसीह यहाँ पर उसी को याद दिलाते हैं कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। जैसा प्रेम तू पहले करता था, तू आज वैसा प्रेम नहीं करता मुझको। देखिए प्रभु यीशु मसीह के विषय में लिखा है इब्रानियों तेरह अध्याय और उसके आठ पद में कि यीशु मसीह कल, आज और युगानुयुग एक सा है, वो कभी नहीं बदलता। जैसा प्रेम वो हमसे दो हज़ार साल पहले रखता था, वैसा ही प्रेम वो आज भी हमसे रखता है। लेकिन मनुष्य जो है वो बदल जाता है। मैं, आप, कोई भी हो, हमारा प्रेम बदलता रहता है। समय के साथ हम करवटें बदलते रहते हैं, समय के साथ हम बदल जाते हैं। यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह थोड़े से क्रोधित होकर कहते हैं कि पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है।
अब हम इसका आत्मिक रूप देखेंगे। मैंने आपको बताया है कि शाब्दिक रूप अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसे क्लिक कीजिए और आपको उसमें इफिसुस की कलीसिया की जानकारी मिलेगी कि उन्होंने पहला सा प्रेम कैसे छोड़ दिया, क्योंकि वो निकुलइयों की शिक्षा की ओर चले गए। आज हम देखेंगे इसका आत्मिक अर्थ। आत्मिक अर्थ यह है, यहाँ लिखा है, पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया। हम कब छोड़ देते हैं प्रभु को? जब हम ये सोचने लगते हैं कि अब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हम सब कुछ जानते हैं, हम परिपक्व हो गए हैं, हम मास्टर बन गए हैं, हम सिद्ध हो गए हैं, हम परिपक्व हो गए हैं, हम आगे बढ़ चुके हैं, तब हम प्रभु को छोड़ देते हैं। यहाँ पर हम इस बात को गौर करेंगे आज कि यीशु मसीह ने इस बात पर क्यों जोर दिया है कि मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। और पांच पद में प्रभु कहते हैं कि सो चेत कर के तू कहाँ से गिरा है। सोच इस बात पर कि कहाँ तू गिर गया, कहाँ से तुझमें ऐसी बातें आ गई कि तूने अपना प्रेम छोड़ दिया। लिखा है कि पहले के समान काम कर और यदि तू मन ना फिराएगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे दीवट को उस स्थान से हटा दूंगा। पर हाँ, तुझ में ये बात तो है कि तू निकुलइयों के कामों से घृणा करता है, जिससे मैं भी घृणा करता हूँ। निकुलइयों के बारे में मैंने आपको बता दिया, वो व्यभिचार करने के लिए उकसाते थे इफिसुस के लोगों को और मूरत पर बलि की हुई चीज़ों को खिलाने का प्रयास करते थे, खिलाते भी थे। तो ये उनकी शिक्षा थी। मैं आपको बताना चाहता हूँ पहला प्रेम क्या होता है। जब हम पहली बार प्रभु यीशु मसीह को जानते हैं, जब हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के अलावा और कोई नहीं है जो हमारा उद्धार कर सके, प्रभु यीशु मसीह के अलावा कोई नहीं है जो मुझे चंगा कर सके, प्रभु यीशु मसीह के अलावा कोई नहीं है जो मेरे जीवन में काम कर सके, ये बातें सोच सोच कर और इन्हीं इन्हीं में अपने जीवन को बिताते बिताते हम बहुत परिपक्व हो जाते हैं और हम चर्च जाना शुरू करते हैं। हम पास्टर की नज़दीकी में रहना पसंद करते हैं, चर्च में सबसे आगे बैठकर वचन को बड़े ध्यान से सुनते हैं और हमारे जीवन में बदलाव शुरू हो जाते हैं। और तब क्या होता है, पवित्र आत्मा हमें कायल करता है कि अब हम बपतिस्मा ले लें, अब हम बपतिस्मा ले लें। फिर हम अपने पास्टर से बात करते हैं, पास्टर जी अब मुझे बपतिस्मा लेना है। पास्टर जी तैयार हो जाते हैं बपतिस्मा देने के लिए, लेकिन उससे पहले वो शिक्षा देते हैं और शिक्षा के दौरान सारी बातों को सिखाते हैं कि बपतिस्मा क्या है। और जब बपतिस्मा लेने के बाद हम ऐसे पानी में जाते हैं, डूब जाते हैं और जब बाहर निकलते हैं, उसके बाद हम प्रभु के सम्मुख समर्पित हो जाते हैं, नतमस्तक हो जाते हैं, हम उसे दंडवत करते हैं और हमारे जीवन में प्रभु को छोड़ और कोई नहीं होता। हम हर समय प्रभु प्रभु करते रहते हैं और प्रभु की बातें करते रहते हैं, वचन की बातें करते रहते हैं, आराधना स्तुति करते रहते हैं, लोगों को रोक रोक कर पूछते हैं कि आपके लिए प्रार्थना करें। इस तरह से हमारा जीवन शुरू हो जाता है बपतिस्मा लेने के बाद। लेकिन ज्यों-ज्यों दिन गुजरते चले जाते हैं, ज्यों-ज्यों दिन गुजरते चले जाते हैं, हम पीछे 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 होते चले जाते हैं और हम भूल जाते हैं कि हम बपतिस्मा ले चुके हैं। हम भूल जाते हैं कि हमने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया है। हम भूल जाते हैं कि हमारा उद्धार हो चुका है। हम भूल जाते हैं कि हम क्षमा प्राप्त कर चुके हैं। हम भूल जाते हैं कि हमने प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करके उस उद्धार को पा लिया है जो सिर्फ प्रभु यीशु मसीह दे चुका है, दे, दे सकता है। हम वापस उसी ज़िंदगी में चले जाते हैं जिस ज़िंदगी को हमने यीशु मसीह के लिए छोड़ा था। वापस चले जाते हैं। इसे कहते हैं पहला प्रेम। जब हम यीशु मसीह को पहली बार जानते हैं, हम यीशु मसीह को ग्रहण कर लेते हैं, हम यीशु मसीह को अपना जीवन दे देते हैं, हम यीशु मसीह के लिए समर्पित हो जाते हैं, हम यीशु मसीह के लिए वायदा करते हैं कि प्रभु मैं तेरे लिए काम करूंगा। हम अपने आप को यीशु मसीह के आगे सरेंडर कर देते हैं, हम यीशु मसीह के लिए जीने मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। यह है प्रभु यीशु मसीह से पहला प्रेम। और जब हम बपतिस्मा ले लेते हैं उसके बाद हम और प्रभु, बस हमारे जीवन में और कोई काम नहीं होता। हम सिर्फ प्रभु प्रभु करते रहते हैं, वचन को पढ़ते रहते हैं, चर्च जाना नहीं छोड़ते और हर एक्टिविटीज़ में भाग लेते हैं हम चर्च की, और पास्टर जी से बातचीत करते रहते हैं। वचन की नई बात हमें पता चलती है तो तुरंत हम पास्टर जी को बताते हैं कि पास्टर जी आज मुझे ये बताया परमेश्वर ने वचन में से, आज मुझे ये बात पता चली। हम एक दीवाने से, हम, हम दीवाने से हो जाते हैं प्रभु के। वो दीवानापन धीरे धीरे कब ख़त्म हो जाता है? जब दिन बीतते चले जाते हैं, बीतते हैं, दिन बीतते चले जाते हैं, हम पीछे होते चले जाते हैं और वो पहला प्रेम हमारा ठंडा हो जाता है। हमारे अंदर फिर वो सरगर्मी नहीं रहती। हम चर्च में भी जाना कम कर देते हैं, एक संडे जाएंगे, दूसरे संडे नहीं जाएंगे। हम चर्च की एक्टिविटीज़ में भाग लेना बंद कर देते हैं, हम और दूसरी बातों में भी हिस्सा लेना बंद कर देते हैं। हम घर में बाइबल पढ़ना भी बंद कर देते हैं, हम दूसरी बातों में उलझ जाते हैं। यीशु मसीह कहते हैं पांचवें पद में, कहते हैं कि सोच चेत करके तू कहाँ से गिरा, यानी कि तू इस बात में सोच, अपने दिमाग पर जोर डाल के कहाँ से तुझे गलती हो गई है।
और मन फिरा और पहले के समान काम कर। मौका देता है परमेश्वर, वो मौका हमको नहीं चूकना। एक मौका दे रहा है प्रभु, यहाँ पर कह रहा है पहले के समान काम कर, पहले के समान काम कर, फिर से उठ खड़ा हो। सब कुछ खत्म नहीं हुआ है अभी, हमसे गलती हो सकती है, हम पीछे हट सकते हैं, लेकिन सब कुछ खत्म नहीं होता। हम फिर से तौबा करें, फिर से पश्चाताप करें, क्षमा मांगे प्रभु से, प्रभु मुझसे गलती हो गई थी, मैं फिर से तेरे पास आ गया हूँ। पहला प्रेम जब हम भूल जाते हैं, पहला प्रेम जो प्रभु से हमारा होता है, जब हम उसे छोड़ देते हैं तो प्रभु क्रोधित होता है। वो कहता है कि सोच तू कहाँ से गिरा है। यह कहता है चार पद में, पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। अब ये बात मेरे और आपके ऊपर है, हम इस बात पर गौर करें, सोचें कि हमसे कहाँ गलती हो गई, कहाँ पर हम गिर गए, कहाँ पर हमने प्रभु को छोड़ दिया। कहीं हम प्रभु यीशु मसीह को अपना एक एटीएम कार्ड की तरह तो यूज़ नहीं कर रहे कि पैसे की ज़रूरत पड़ी तो एटीएम कार्ड को यूज़ कर लिया। कहीं हम प्रभु यीशु मसीह को अपने मतलब के लिए तो यूज़ नहीं कर रहे। ये बात सोचने वाली है। तो हमें इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि हम कहाँ पर गिर गए, कहाँ पर हमसे गलती हो गई। हम वहाँ पर सोचें, विचारें, प्रभु से क्षमा मांगें। प्रभु हमारा माफ़ करने वाला है, वो माफ़ कर देगा और हमें सीने से लगाकर कहेगा, हमें सांत्वना देगा और कहेगा कि मैं तुझसे प्रेम रखता हूँ। Praise the Lord. बहुत अच्छी आयत है ये कि तूने, पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है। अगर ऐसा हुआ है आपके जीवन में तो आज ही प्रभु के पास आ जाएं, आज ही घुटने के बल आ जाएं, आज ही हाथों को उठाकर कहें, प्रभु मैं फिर से तेरे पास आ गया हूँ, मुझे अपने गले से लगा ले। दाऊद ने जब बतसेबा के साथ व्यभिचार किया तो परमेश्वर ने उसे छोड़ नहीं दिया। परमेश्वर ने उसे छोड़ नहीं दिया। परमेश्वर ने अपना एक दास भेजकर उसको चेताया, उसे बताया कि देख तू कहाँ से गिरा है, और उसे बताया कि तू पश्चाताप कर। दाऊद ने पश्चाताप किया। भजन संहिता इक्यावन, फिफ्टी वन उसका पश्चाताप है। जब उसने पश्चाताप किया, माफ़ कर दिया परमेश्वर ने उसको, और उसने इज़राइल पर फिर काफ़ी सालों तक ये राज किया, काफ़ी वर्षों तक यह राज किया। तो इसी तरह से दाऊद से हम एक सीख ले सकते हैं कि उससे गलती हुई, लेकिन उसने पश्चाताप किया, परमेश्वर ने उसे माफ़ कर दिया। हमसे भी गलती हो सकती है, हम भी पीछे हो सकते हैं, हमारा भी पहला प्रेम ठंडा हो सकता है। हम फिर से उस प्रेम को उजागर करें, फिर से कहें प्रभु मैं तुझसे प्रेम करता हूँ। इतना कहना होगा कि प्रभु तुरंत हमें गले से लगा लेगा।
बाइबल में एक लड़के की कहानी है जिसे उड़ाऊ पुत्र कहते हैं। वो सब कुछ लेकर दूसरे देश चला गया और वहाँ पर कुकर्म में अपनी सारी संपत्ति उड़ा दी। लेकिन जब वो वापस आया, जब उसके आपे में आया, वहाँ लिखा है जब वो आपे में आया तो उसने सोचा मेरे पिता के घर में तो जो मेरे नौकर हैं वो मुझसे अच्छा भोजन खाते हैं। वो वापस आया, तौबा की उसने, उसने पश्चाताप किया इस बात के लिए। तो क्या उसके बाप ने उसे छोड़ दिया? नहीं। उसके लिए ऐसे खड़ा था उसका बाप, दौड़ कर गया, उसका बाप दौड़ कर गया, उसका बेटा दौड़ कर नहीं आया। वो दौड़ कर गया, उसे गले से लगाया, उसे बहुत चूमा, उसे अंगूठी पहनाई, जूते पहनाए, कपड़े पहनाए और एक बहुत बड़ा जश्न उसके बाप ने किया। तो गलती हो जाती है तो वहाँ पर सब कुछ ख़त्म नहीं होता। फिर से उठ खड़े हों, फिर से प्रभु के पास आ जाएं, फिर से कहें प्रभु देख मैं तेरा बेटा तेरे पास आ गया हूँ, मैं तेरी बेटी तेरे पास आ गई हूँ, मुझे माफ़ कर। प्रभु माफ़ करेगा और आपको फिर से गले लगाकर कहेगा कि मैं तुझसे प्रेम रखता हूँ। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। ये वचन आपको कैसा लगा, आपने इसे क्या सीखा, कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइएगा। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। Praise the Lord.